तो हेलो गाइस, इस वीडियो में Global Freeze के चैप्टर नंबर 246 और 247 को एक्सप्लेन करेंगे। सो एक्सी एक्सप्लेन वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो चैप्टर की शुरुआत होती है शिनशिन और किरण से, जहां ये दोनों शहनाई को चेक करती हैं कि उसको कहीं चोट तो नहीं आई। फिर शहनाई कहता है ऐसा लग रहा है तुमको चोट लगी है बट मैं ठीक हूँ। फिर आंटी अंकल से कहती है कि तुमको कहीं चोट तो नहीं आई। फिर अंकल कहता है नहीं नहीं मैं ठीक हूँ। फिर शहनाई अपनी सिस्टर को देखता है और एकदम से ही उसको हक कर लेता है और कहता है thank you तुम्हारी हेल्प के लिए, तुम्हारी हेल्प के बिना ये विक्ट्री पॉसिबल नहीं थी। फिर सिस्टर कहती है मैंने तो बस थोड़ी सी हेल्प की थी बट ये ये तुम सभी की हेल्प से हुआ है ब्रदर। फिर शहनाई उसकी गाल खींच कर कहता है तुम अपने आप को कम मत समझो, तुम मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो। फिर ये काफी ब्लश करती है और ये यहाँ लड़की इसको घूरने लगती है। शहनाई इसको हक करता है और कहता है मुझे बताने दो, इस बार का सबसे ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूट है हमारी शिनशिन का, तुम्हारी हैकिंग कैपेबिलिटी के बिना ये ऑपरेशन पूरा नहीं हो पाता। फिर हम आगे का सीन देखते हैं जहाँ शिनशिन कहती है ऑफ कोर्स ये ये अच्छा रहेगा हम वहाँ वापस मूव कर लें क्योंकि वहाँ शेल्टर की कंडीशन अच्छी है और वहाँ बहुत जगह भी है। फिर अंकल कहता है तुम्हारा क्या प्लान है। फिर आंटी कहती है क्या मेरा प्यारा और कीमती विला अभी भी वहाँ ही है, जब मैंने उसको पहली बार खरीदा था मैंने टू हंड्रेड मिलियन स्पेंड किए थे। फिर शहनाई कहता है उसको बहुत पहले उड़ा दिया गया था, हालांकि अभी भी वहाँ बहुत सारे विला हैं जो वहाँ अच्छी कंडीशन में है और टाइम आने पर वो दूसरे में चेंज हो जाएंगे। फिर आंटी कहती है वो मेरी सेविंग्स है। फिर आगे शहनाई थोड़ी बहुत खाने पीने की चीजें निकालता है और किरण से कहता है सभी लोग ओनली जो लाइफ में नेसेसरी है वो ही ले जा सकते हैं और ये हाउस ओरिजिनल कंडीशन में ही रहेगा और कुछ डेली लाइफ में नेसेसरी है चीजें वो यहाँ रहेंगी और अगर वहाँ कुछ पहले दिन हुआ तो हम इस प्लेस को टेम्परेरी बेस जैसे यूज कर सकते हैं। और आगे सभी अपना सामान लेकर वहां से निकलने लगते हैं। शहनाई डोर लॉक करता है और सोचता है मेरे अलावा कोई यहाँ एंटर नहीं कर पाएगा और मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो दूसरों के लिए ये जगह छोड़ दे। फिर ये बंदा यहाँ आता है और फिर शहनाई कहता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो और क्या अंकल ने तुम्हें यहाँ आने के लिए बोला है। फिर ये कहता है आज रात वेस्ट की तरफ एक बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था और सभी उठ गए थे और फिर हम वहाँ सो भी नहीं पाए। फिर मैंने देखा कि तुम लोग जस्ट आज सुबह ही यहाँ वापस आए हो, सो मैं यहाँ आकर खुद देखना चाहता था। फिर शहनाई कहता है अब तुम्हारी बॉडी कैसी है और क्या तुम अब कुछ एबनॉर्मल फील कर रहे हो। फिर ये कहता है नहीं, मैं अब इस एबिलिटी को यूज करने की सोच भी नहीं सकता। प्रोफेसर जी ई ने मुझे याद दिलाया है कि अगर मैं कुछ बहुत ज्यादा यूज करूंगा तो मैं शायद खाक बन सकता हूँ। शहनाई कहता है ठीक है अपना ख्याल रखना। फिर आगे हम इस बिला का सीन देखते हैं तो शहनाई कहता है यहाँ आसपास दर्जनों बिलास हैं जो अभी भी डिस्ट्रॉय नहीं हुए हैं, आप दोनों रेस्ट करने के बाद कोई भी चूज कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। फिर अंकल कहता है ठीक है। फिर शहनाई रूम में जाता है और बेड पर लेट जाता है और सोचता है स्टिमुलेटन का ड्यूरेशन ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है और अब मेरी बॉडी काफी वीक हो गई है। महीनों की चिंता के बाद अब फाइनली मैं एक शांति की नींद ले पाऊंगा। आगे हम लियांग और बाकी स्टूडेंट को देखते हैं जहां जहां वो सभी विलेज में आ चुके हैं और ये ग्रैंड माँ कहती हैं सेजान बेस के लोग यहाँ क्या कर रहे हैं। लियांग सोचती है हाउस की प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई है बट फूड की प्रॉब्लम सॉल्व करना अभी भी बहुत मुश्किल है और अभी इम्पॉसिबल है कि ये स्टूडेंट फिशिंग करना सीख लें और, और मैं इन विलेजर्स का भी कुछ नहीं कर सकती हूँ। फिर लियांग कहती है ओनली सियानाई से फूड फूड के लिए बोल सकते हैं। फिर आगे किरण कहती है सियानाई अब हम सेफ हैं तो क्या अब हम एक बेबी पैदा नहीं कर सकते हैं। सियानाई कहता है तुम ऐसा क्यों सोचती हो, एक बार जब तुम्हारा बेबी होगा तो, तो तुमको हर दिन उस पर टाइम देना होगा, तो ज्यादा आगे की मत सोचो। फिर शहनाई सोचता है मुझे बच्चा पैदा करने का कोई प्लान नहीं है और मेरी करंट लाइफ पे इम्पैक्ट को मेंशन नहीं करते तो वर्ल्ड के एंड में एक लाइफ मतलब एक और बर्डन होगा। फिर किरण कहती है हालांकि मैं अपने प्यार का फल तो डिजर्व करती हूँ। फिर किरण सोचती है शेल्टर में ज्यादा से ज्यादा वुमेन बच्चों के साथ है, ओनली तुम्हारे दिल में मेरे लिए प्यार रह सकता है, थोड़ा और सॉलिड है ना। फिर शहनाई कहता है ये बहुत बड़ी परेशानी है तो इसका एक इजी वे है। फिर किरण एक्साइटेड होकर कहती है क्या कोई सोल्यूशन है। फिर शहनाई किरण को अपने पास लाकर कहता है अपनी बॉडी और फेस अच्छे शेप में रखो तो अपनी टेक्निक पर काम करो। फिर किरण कहती है तुमको पता है मुझे कैसे परेशान करना है। फिर शहनाई किरण के पास आकर कहता है तुम अकेले इस टाइप की प्रैक्टिस कैसे कर सकती हो, तो तुम एरोगेंट होने के लिए मेरी करंट वीकनेस का एडवांटेज ले सकती हो और जब मैं रिकवर हो जाऊंगा तो मैं तुमको बताऊंगा कि मैं कितना पावरफुल हूँ। ठीक है तो मैं तुम्हारा वेट करूंगी। और ये बातें अंकल खड़े होकर सुन लेता है। फिर अंकल कहता है जियान आई, लियांग यहाँ आई है, वो बाहर है और कह रही है मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। फिर जीएस कहता है उसको भी अंदर आने दो, मुझे भी उससे कुछ बात करनी है। फिर शिनशिन शनाई को पकड़ती है बट शनाई कहता है ये जरूरी नहीं है, मैं इतना भी वीक नहीं हुआ हूँ अभी। फिर शनाई कहता है टीचर लियान आप यहाँ आइए और बैठिए, तुमने कॉम्बैट यूनिफॉर्म क्यों नहीं पहनी। फिर लियांग कहती है ये temperature controlling system electricity consume करता है। शहनाई सोचता है दैट्स राइट, हर किसी के पास हर टाइम ये इलेक्ट्रिसिटी नहीं पहुंच सकती है। फिर शहनाई कहता है टीचर लियांग तुम्हारी एबिलिटी की हेल्प से तुम आराम से कंफर्टेबल लाइफ जी सकती हो, बट मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था ये इतना डिफिकल्ट होगा, क्या बात क्या है ऐसे टाइम यहाँ आना। तो गाइस चैप्टर में बस इतना ही। तो ऐसी ही एक्सप्लेन वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।